नेक्स अप्लिकेशन हम लेने जा रहे हैं ट्रांस्फॉर्मेशन अपिक्वेशन तो अगर कोई प्वेशन अगर गिवन है तो उसकी उस गिवन फॉर्म को दूसरी फॉर्म में कनवर्ट करना जो कि फ्रांस्फरमेशन एक की जो ट्रांस्फरमेशन अगर्ण आएधि यंदॉर्म गवह और आसी कंडिशन में इंपर्टेंट की आए कि जो सब्सक्राइब करना है जिनके में जिनकी रूट्स में चीन एक शिया जायेगा और सिमेट्रिक चीन जो होता है उसी कंडिशन में हम इस पर्टिक्लार ड्रानस्फार्मिशन को उसका मैं ऐक ठीक सब्सक्राइब करते हैं तो उसमें डारेक्टली वेसा कर सकते हैं ठीक है तो वह आप सीख लेए किस तरह से हुगा if this equation has the roots alpha beta then the equation whose roots are Roots are Minus फिर्स देखिए minus alpha minus beta ये काम करना होगा main या जो workout करना होगा वो ये करना होगा Change x by minus x x by minus x in given equation तो इसमें यह चेंज कर देंगे फ़लब इसने क्या किया हम एक ऐसी एक इस एक बूट सार्म आइनस फास बीटा तो इसके तो डोनों पो नेगिटिब कर दिया है एक वही होता है जो कि रूट बनने वाला होता है तो उसे एक्स को किस से रेप्लेस कर देंगे माइनस एक से तो हमें फाइनली वो एक्वेशन बन जाएगी मिलेगी जिसके की रूट्स माइनस अलपा माइनस बीटा है यह भी मैं आपको जो important conditions होंगी उन्हें में change करके दिखाऊंगा second ही होता है अगर suppose करो 1 by alpha 1 by beta वाली equation ऐसी quadratic equation required है जिसके की roots 1 by alpha 1 by beta होगा then you have to change x by 1 by x तो देखिए इसने क्या किया है इसकी जो roots है roots basically x की value होती है तो हमें वो equation बनानी थी जिसकी roots 1 by alpha 1 by beta होंगे तो हम क्या कर रहे है उसमें given quadratic equation में x को किस से replace कर रहे है 1 by x है इस particular equation इसको हम शो करके दिखायता हूँ required equation b अब आप यह करोगे कि जो given equation s में ही change करोगे x की जगे 1 by x लिखोगे plus b x की जगे 1 by x plus c equal to 0 तो ही हो जाएगा a by x square plus b by x plus c equal to 0 अब एक और काम करना पढ़ेगा इस यह equation transformation complete नहीं हो आपी हमें इसको क्या करना पढ़ेगा equation के general format पे convert करना पढ़ेगा क्योंकि प्रॉपर general format नहीं एक वाड़ेडी equation का तो इसको x square से मेला ही multiply करेंगे a plus b x plus c x square equal to 0 इस पूरी equation को हमने किसे multiply किया x square से पूछेंगे क्यों because यह जो format था इसका general format नहीं quadratic equation का तो उस form के किसे multiply करेंगे x square से वाफिस यहां पर हमारा transformation हो चुका था तो फिर x square से क्यों multiply किया वो उसको उसकी general form में लाने के लिए overall पूरे x square से multiply करी सकते वाफिस तो इस expression को हम लिखेंगे c x square plus dh plus 1 equal to 0 यह इसके लिए required equation होगी अगर roots को reciprocal किया है तो हमने x की value को भी 1 by x से change कर दिया या माल लीजिये कोई equation है जिसमें k alpha k beta वाले equation चीए k can be any constant value उसके multiply किया हुए 2 alpha 2 beta इसमें पुछ लेता है 3 alpha 3 beta पुछ लेता है 3 alpha 3 beta roots रखने वाली equation यह दी आपको बनानी है तो आप क्या करेंगे जिसमें एक change करेंगे change x by x by की आप यह चीज़ सीख लिजे कि जो original roots है वो actual में x की value में अगर इसने constant k से multiply किया है और दोनों में symmetric करना होगा उसके अभी यह पूरा application use में आता है transformation of equation का main application तो भी useful है जब दोनों में symmetric change यह आप हमेंशे याद रखनेंगे k alpha k beta किया तो हमने क्या किया k alpha मतलब root x की value होती है उसको k से multiply किया होता उसका उल्टा कर दिया हमने x की जगे अगर x by k रख देंगे is given equation में so that we will reveal so we will receive the equation उस roots are k alpha and k beta multiply किया होता है तो divide करना है suppose इसमें इसमें ऐसा लिखा हो alpha by k and beta by k अगर divide किया होता है किसी constant से तो आप यह change कर दीजे x by k x x की जगे k x सकतेंगे given equation में तो हमें वो equation मिल जाएगी जिसके root alpha by k और beta by k होगी ठीक है ना तो यह हमने change किया इसके बाद में divide हो गया multiply हो गया माल लिजे कुछ addition की बात कर ले अगर इसमें alpha plus k और beta plus k कोई constant given equation के roots में कुछ constant add होता है add होता है तो यहाँ पुल्टा काम करेंगे आप यह चीज़ सीक लेंगे अगर उसमें multiply किया तो हम divide करेंगे उसमें add किया तो हम subtract करेंगे उसमें subtract किया दोनों roots में तो हम add करेंगे पुल्टा वर्क होगा एक दम ठीक है तो alpha plus k root वाल equation required है तो आपको यह change करना पटेगा change x by alpha x minus k तो यह change कर देंगे given equation में so that will receive the equation 6 देखिया है alpha square, beta square ऐसी equation चाहिए इसके roots है alpha square और beta square तो आप यह change करेंगे change x by अगर देखिये इसने roots को square किया है और roots basically x की value होती है तो अब हम क्या करेंगे हम उसमें उसको square root ले लेगे इसका so you have to change x by x to the power half उसने square किया हमने x की power half कर दी ठीक है इसी तरह से माल लिजे alpha cube और beta cube परेगा then we have to change x by x to the power 1 by 3 तो मैं इसको x की power 1 by 3 चीन करना पड़ा गा इसमें एक और important point है कि यह जो हमने transformation के लिए changes कर दिये तो equation अपने original format में तो नहीं होगी ठीक है ना तो उसको मैं original quadratic की format में इसी में लाना पड़ेगा इस तरह का होना चीए x square वाली टमो, x वाली टमो और constant टमो खीक है ना इस जनरल फॉर्मेट तो यह जो changes देंगे उस से फिर वो equation को आपको you have to convert into the general format this is very much important की यह जो roots में जो changes है वो symmetric हो और second point की जब हम changes कर दें इस तरह से तो उसके बाद equation को उसके general form में convert करना होता है तो इस तरह से होगा में ग bots जो बाद कर भाद जात